तेतुस के नाम पॉलुस प्रेडित की पत्री, अध्याय एक पॉलुस की ओर से, जो परमेश्वर का दास और इशु मसी का प्रेडित है, परमेश्वर के चुने हुए लोगों के विश्वास, और उस सत्य की पहिचान की अनुसार, जो भक्ति के अनुसार है, उसनन्त जीवन की आशा पर जिसकी प्रतिक्या परमेश्वर ने जो जूट बोल नहीं सकता सनातन से की है पर ठीक समय पर अपने वचन को उस प्रचार के द्वारा प्रगट किया जो हमारे उधार करता परमेश्वर की आख्या के अनुसार मुझे सौंपा गया तेतूस के नाम जो विश्वास की सहभागिता के विचार से मेरा सच्चा पुत्र है परमेश्वर्पिता और हमारे उध्धार करता मसीही यिशु से अनुक्रह और शांती होती रहे मैं इसलिए तुझे क्रेते में छोड़ाया था कि तू शेश रही हुई बातों को सुधारे और मेरी आग्या के अनुसार नगर नगर प्राचीनों को नियुक्त करे जो निर्दोश और एक ही पत्नी के पती हूँ चिनके लड़के बाले विश्वासी हो और जिने लुचपन और निरंकुष्ता का दोश नहीं क्योंकि अध्यक्ष को परमेश्वर का भंडारी होने के कारण निर्दोश होना चाहिए ना हटी ना क्रोधी ना प्यक्कर ना मारपीट करने वाला और ना नीच कमाई का लोभी वो पहुनाई करने वाला भलाई का चाहने वाला सैयमी नयाई पवित्र और जितेंद्रिये हो और विश्वास योग्ये वचन पर जो धर्मोग देश के अनुसार है स्थिर रहे कि खरी शिक्षा से उपदेश दे सके और विवादियों का मूँ भी बंद कर सके क्योंकि बहुत से लोग निरंकुष बखवादी और धोखा देने वाले हैं विशेश करके खतना वालों में से इनका मूँ बंद करना चाहिए ये लोग नीच कमाई के लिए अनुचित बाते सिखा कर घर के खर बिगाड़ देते हैं उन्ही में से एक जन्ने जो उन्ही का भविश्यद वक्ता है कहा है कि क्रेदी लोग सदा जूटे दुष्ट पशू और आलसी पेटू होते हैं ये कवाही सच है इसलिए उन्हें कडाई से चिताउनी दिया कर कि ये विश्वास में पक्के हो जाएं और वे यहूदियों की कथा कहानियों और उन मनुश्यों की आग्याओं पर मन ना लगाएं जो सक्ति से भढ़क जाते हैं शुद्ध लोगों के लिए सब वस्विश्वासियों के लिए कुछ भी शुद्ध नहीं वरन उन की वृथ्थी और विवेक दोनों अशुद्ध हैं वे कहते हैं कि हम परमेश्वर को जानते हैं पर अपने कामों से उसका इनकार करते हैं क्योंकि वे खिर्णेत और आग्या ना मानने वाले हैं और किसी अच्छे काम में के योग्य नहीं। पर तु ऐसी बातें कहा कर जो खरे उपतेश के योग्य हैं। अर्थात बूढ़े पुरुष, सचेत और गंभीर और सयमी हो और उनका विश्वास, प्रेम और धीरच पक्का इसी प्रकार बूढ़ी स्त्रियों का चालचलन पवित्र लोगों सा हो। दोश लगाने वाली और प्यक्कर नहीं, पर अच्छी बातें सिखाने वाली हो। ताकि वे जवान स्त्रियों को चिनावती देती रहें, कि अपने पतियों और बच्चों से प्रीती रखें। वे सयमी, पती व्रता, घर का कारबार करने वाली, भली और अपने अपने पती के आधीन रहने वाली हो। ताकि परमेश्वर के वचन की निंदा ना होने पाए। ऐसे ही जवान पुरुशों को भी समझाया कर, कि सयमी हो। सब बातों में अपने आपों भले कामों का नमूना बना। तेरे उप्रेश में सफाई, कंभीरता और ऐसी खराई पाई जाए कि कोई उसे बुरा ना कह सके। जिससे विरोधी हम पर कोई दोश लगाने की कौन आपाकर लज्जित्थों, तासों को समझा, कि अपने अपने स्वामी के आधीन रहें, और सब बातों में उन्हें प्रसन रखें, और उलटकर जवाब ना दें, वे चोरी चालाकी ना करें, पर सब प्रकार से पूरे विश प्रमेश्वर के उद्धेश को शुभा दे, क्योंकि परमेश्वर का वो अनुग्रह प्रकठ है, जो सब मनुष्यों के उद्धार का कारण है, और हमें चिताता है, कि हम अभक्ती और सांसारी का भिलाशाओं से मन फेरकर, इस युग में सयम और धर्म और भक्ती से चीवन हम उस थन्य आशा की अर्थात अपने महान परमेश्वत और उध्धार करता यिशु मसी की महिमा के प्रकट होने की बाट जोते रहें जिसने अपने आपको हमारे लिए दे दिया कि हमें हर प्रकार के अधर्म से छुडा ले और शुद्ध करके अपने लिए एक ऐसी जाती बना ले जो भले भले कामों में सरगर्म हो तूरे अधिकार के साथ ये बातें कहें और समझा और सिखाता रहें कोई तुझे तुछ ना जानने पाए अध्याय तीन लोगों को सुधी दिला कि हाकिमों और अधिकारियों के आधीन रहें और उनकी आग्या माने और हर एक अच्छे काम के लिए तैयार रहें वे किसी को बदनाम ना करें छगडालू ना हों पर कोमल स्वभाव के हों और सब मनुष्यों के साथ बड़ी नमृता के साथ रहें क्योंकि हम भी पहले निर्बुध्धी और आग्या ना मानने वाले और भ्रम में पड़े हुए और रंग रंग के अभिलाशाओं और सुख विलास के दासत्म में थे और बैर भाव और डहा करने में जीवन निर्वा करते थे और घिनित थे और दूसरे से बैर रखते थे पर जब हमारे उध्धार करता परमेश्वर की क्रिपा और मनुष्यों पर उसकी प्रीती प्रकट हुई तो उसने हमारा उध्धार किया ये धर्म के कामों के कारण नहीं जो हमने आप की पर अपनी दया के अनुसार नए जन के स्नान और पवित्र आत्मा के हमें नया बनाने के द्वारा हुआ जिसे उसने हमारे उध्धार करता यिशू मसी के द्वारा हम पर अधिकाई से उंडेला जिससे हम उसके अनुग्रह से धर्मी ठहर कर अनन्त जीवन की आख्या की अनुसार वारिस बने ये बात सच है और मैं चाहता हूँ कि इन बातों के विशे में द्रड़ता से बोले इस इने भली और मनुश्यों के लाप की हैं पर मूठता के विवादूं और वन्शा वलियों और बैर विरोद और उन झखणों से जो विवस्था के विशे में हूँ बचा रहे क्योंकि वे निश्फल और वेर्थ हैं किसी पाखंडी को एक दुबार समझा बुझा कर उससे अल कि कुस को भेजूं तो मेरे पास निकुपुलिस आने का यत्म करना क्योंकि मैंने वहीं जाड़ा काटने की ठानी हैं जनास व्यवस्थापक और अपुलोस को यत्म करके आगे पहुचा दे और देख कि उन्हें किसी वस्थो की घटी ना होने पाए और हमारे लोग भी आव इश्वास के कारण हमसे प्रीती रखते हैं उनको नमस्कार तुम सब पर अनुग्रह होता रहे